हे गाइस, तो यार कैसे हो आप सभी लोग और आपका स्वागत है super Madness के एक और नई वीडियो में। तो यार Doctor Strange Madness of the Multiverse का नया trailer रिलीज होने के बाद सब एक तरीके से वांडा को मेन विलन मान चुके हैं Doctor Strange Madness of the Multiverse का। लेकिन क्या हो अगर मैं आपको कहूँ कि Doctor Strange Madness of the Multiverse की मेन विलन वांडा है ही नहीं, मेन विलन तो असली में कोई और ही है और वांडा तो बस एक डिस्ट्रैक्शन है फैंस के लिए, ताकि फैंस को लगे कि वांडा मेन विलन है और फैंस वांडा के पीछे ही पड़े रहे। लेकिन असली में तो विलन कोई और होगा जो कि Doctor Strange Madness of the Multiverse का मेन विलन होगा। और ये सब जो भी मैडनेस ऑफ the multiverse में होने वाला है वो सब उसी मेन विलन का प्लान होगा जो कि उसने बहुत पहले से प्लान कर रखा होगा, और वो मेन विलन होगा Kang the conqueror. और हाँ, हमें Doctor Strange Madness of the Multiverse के नए trailer में एक कैरेक्टर भी देखने को मिला जो शायद तक Kang का एक वेरिएंट हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि कैसे Kang इस पूरे मैडनेस ऑफ the multiverse के झोलमाल के पीछे हो सकता है, मतलब इस मूवी का मेन विलन हो सकता है, और ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो कि हमें trailer में देखने को मिला और वो Kang का एक वेरिएंट हो सकता है। तो हाँ, वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप कुछ मिस ना कर दो। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर देना। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
You're a superhero.
तो यार जैसा हमने Doctor Strange Madness of the Multiverse के trailer में देखा ही था कि इल्यूमिनाटी डॉक्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर ले जाती है मल्टीवर्स से छेड़छाड़ करने के जुर्म में, और उन सबको ऐसा लगता है कि स्पाइडरमैन नो वे होम में जो डॉक्टर स्ट्रेंज ने किया उसी की वजह से ये पूरा मल्टीवर्स का कांड हुआ है और बहुत सारे अलग अलग यूनिवर्सेस के बीच में गेटवेज खुल गए। लेकिन अभी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना। तो ऐसा हो सकता है कि इल्यूमिनाटी को टीवीए के बारे में पता ही नहीं हो, और ऐसा हो भी सकता है क्योंकि टीवीए इतने टाइम से ऑपरेट कर रहा था और किसी को खबर भी नहीं थी। और ऐसा हो सकता है कि ये सब जो मल्टीवर्स का झोलमाल है वो टीवीए से ही चालू हुआ हो, और ये तब चालू हुआ हो जब सिल्वी ने ही हू रिमेन्स को मारा हो जो कि Kang का एक वेरिएंट है। और उसके बाद जैसा हमने लोकी में देखा ही था कि Kang the conqueror आ जाता है जो कि Kang का सबसे खतरनाक वेरिएंट है, और हो सकता है कि ये सब मल्टीवर्स का झोलमाल उसी ने किया हो और Doctor Strange Madness of the Multiverse का मेन विलन भी Kang the conqueror ही हो, और वांडा का एज अ विलन सिर्फ छोटा सा पार्ट हो, और इल्यूमिनाटी ने सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज और अमेरिका शावेज को पकड़ लिया होगा क्योंकि वो दोनों ही अलग अलग यूनिवर्स में ट्रैवल कर रहे होंगे। क्योंकि जैसा हमें पता ही है अमेरिका शावेज के पास अलग अलग यूनिवर्स में ट्रैवल करने की पावर है और वो दोनों इसी की मदद से ट्रैवल कर रहे होंगे अलग अलग यूनिवर्सेस में, जिसकी वजह से इल्यूमिनाटी को लग रहा होगा कि ये सब मल्टीवर्स का कांड इन दोनों की वजह से ही हुआ है, इसलिए उन दोनों को पकड़ लिया होगा इल्यूमिनाटी ने। और हमने Doctor Strange Madness of the Multiverse के नए trailer में एक सीन भी देखा था जहाँ पर कोई कैरेक्टर बहुत स्पीड से उड़ के वांडा की तरफ आ रहा था फाइट करने के लिए, जिसको लोग कह रहे थे कि वो शायद टॉम क्रूज का superior Ironman हो सकता है या फिर मोनिका या मारिया रैम्बो वाली कैप्टन मार्वल हो सकती है। लेकिन उस कैरेक्टर की एक इमेज भी आई थी जो कि एट के में थी, और उसको देखने के बाद बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि वो Kang का एक वेरिएंट हो सकता है। और अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि कॉमिक्स में Kang का एक वेरिएंट होता है जो कि एवेंजर्स के साथ मिलकर Kang के खिलाफ फाइट करता है, जिसका नाम होता है आयरन लैड।
और वो ऐसा इसलिए करता है क्योंकि उसने अपना फ्यूचर देख लिया होता है, मतलब उसने फ्यूचर के Kang को देख लिया होता है कि वो कैसा है और वो उसके जैसा नहीं बनना चाहता, इसलिए वो एवेंजर्स की मदद करता है और एवेंजर्स के साथ मिलकर Kang को हराने में उनकी मदद करता है। और ऐसा भी हो सकता है कि ये जो Kang का नया वेरिएंट है उसको Kang the conqueror, मतलब Kang का जो बुरा वाला वेरिएंट है उसके बारे में सब पता हो और उसके प्लान के बारे में भी सब पता हो, और Kang का ये वेरिएंट इधर इसलिए आया हो ताकि वो बुरे Kang के वेरिएंट को रोक सके, यानी वो Kang the conqueror को रोक सके। तो हाँ, ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर ये जो कैरेक्टर है वो आयरन लैड हो और ये Kang the conqueror को रोकने आया हो। लेकिन हाँ, ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सिर्फ एक स्पेकुलेशन है, मतलब ये सिर्फ एक फैन थ्योरी है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। और Doctor Strange madness of the multiverse की वैसे तो फैन थ्योरीज बहुत सारी बनी हुई है, लेकिन ये कुछ एक रेलेवेंट और क्रेजी फैन थ्योरी थी जो मेरे को लगा आपको बतानी चाहिए और मैंने आपको बता दी। और ऐसी बहुत सारी क्रेजी थिंग्स और crazy theories Doctor Strange madness of the multiverse के बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताई थी, तो अगर आपने वो नहीं देखा हो तो ऊपर लिंक फ्लैश हो रही होगी, जाकर देख सकते हो। और ये फैन थ्योरी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आपको भी कोई और क्रेजी फैन थ्योरी या फिर कुछ डिटेल्स पता हो मैडनेस ऑफ द मल्टीवर्स के बारे में तो कमेंट करके जरूर बताना। और हाँ, INSTAGRAM पर भी मैं ऐसे ही मस्त मस्त चीजें डालता रहता हूँ, मार्वल, डीसी और सुपर हीरोज और बहुत सारी अलग अलग मूवीज के बारे में, तो वहाँ पर जाकर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना, मैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। तो इसी के साथ इस वीडियो को यही एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।